तैसल बढ़वा के अंतरगत आने वाले ग्राम बागोद में 76 साल की व्यक्ति खिलाश नदी में मिली है यह बुज़र्ग पिछले साथ दिनों से लापता बताया ज़र है बागोद में बच्चों के शमशान घाट के नस्दीक नदी में 76 वर्ष ये शिवराम पिता पदम जाती वलाई जो पिछले साथ दिनों से लापता था जिसकी दिमागी हालत ठीक नहीं थी यह दिमागी रूप से कमजोर था जिसके तीन लड़के हैं उसकी लाश मुरत अवस् कर फोन पर चौकी प्रभारी महिश यादव को सूचना दी सूचना मिलते ही चौकी प्रभारी द्वारा अपनी टीम के साथ मौकी पर पहुँच कर उसे बाहर निकाला गया और उसे बढ़वाश्यास की हॉस्पिटल पोस्ट मार्टम के लिए पहुँचाए गया और उसके बाद उसे उसके परजनों को सौब दिया जाएगा जोकी प्रभारी द्वारा कहा गया कि जैसे ही मुझे सूचना मिली मेरे द्वारा मर्ग कायम किया गया दोपहनी उसके लिए बढ़वा के बागूत से रतेश अगरवाल की रिपोर्ट